हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल. तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एक बहुत ही अच्छे से fertilizer के बारे में, और वो fertilizer हमारे बिल्कुल घर का है, ऑर्गेनिक है, बिल्कुल इजी टू यूज़ है, बहुत ही और ज़ीरो कॉस्ट का है। तो दोस्तों ये है मेरा पान का प्लांट और इसे मैंने एक छोटे से गमले में लगाया हुआ है। ये मेरा maghai paan है। इसकी जो लीव्स है वो ज़्यादा बड़ी नहीं होती, मैक्सिमम साइज़ है यही। और जो नॉर्मल पा, पान होता है वो बहुत ही ज़्यादा बड़े-बड़े पत्तों वाला होता है, लेकिन ये जो है ये मेरा maghai paan है। और इसे आप देख सकते हैं मैंने एक मॉस स्टिक पे लगाया हुआ है। मॉस स्टिक पे अगर हम कोई भी इस तरीके की वाइन वाला प्लांट लगाते हैं, जैसे मनी प्लांट हो गया, सिंगोनियम, पान, तो ये सारे पौधे जो है बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं। तो इसे मैंने इस तरीके से लगाया हुआ है और मेरा जो ये प्लांट है वो बहुत ही अच्छे से चल रहा है। आप देख सकते हैं इसके जो लीव्स है बिल्कुल लश ग्रीन कलर के हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। और ये हम अपने खाने में यूज़ करते हैं और ये आप सभी को पता होगा कि ये पूजा में कितना ज़्यादा यूज़ होता है। पूजा में ये बहुत ही ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट प्लांट है जिसका हम हर पूजा में यूज़ करते हैं। तो अगर आप इस प्लांट को अपने घर में लगाते हैं तो ये भी बहुत ही शुभ और बहुत ही अच्छा एक प्लांट है अपने गार्डन में लगाने के लिए। और इसे अगर आप बालकनी वगैरह में भी लगाना सक चाहते हैं तो वहाँ पे भी बहुत ईज़िली ये ग्रो कर जाता है, क्योंकि इसे ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। एक से एक या आधा घंटे की भी अगर इसको आप धूप में हल्की हल्की धूप दे दें या ब्राइट लाइट में भी रख देते हैं, इंडोर्स में भी, बालकनी वगैरह में जहाँ पे ज़्यादा धूप नहीं आती है प्लांट्स को, तो वहाँ पे भी ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। बहुत ही सुंदर से ये प्लांट है, बिल्कुल मनी प्लांट के तरह ही लगता है। आप चाहें तो इसे हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं, उसमें भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखता है। तो जैसा कि मैंने कहा कि इसे हम खाने में यूज़ करते हैं, तो हम अगर अपने गार्डन में किसी खाने वाले चीज़ को उगा रहे हैं तो हमें बिल्कुल भी ऑर्गेनिक जाना चाहिए, किसी भी केमिकल fertilizer का यूज़ नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं जो जो यूज़ करती हूँ मैं आपको बताते रहती हूँ। तो आज मैं आपको बता रही हूँ कि मैं क्या इसमें यूज़ करती हूँ। तो ये है दोस्तों दाल का पानी। दाल तो हम सभी के घर में बनता ही है, दाल या चावल। तो यहाँ पे मैंने ये दाल का पानी ले लिया है। आप चाहें तो इसे रेगुलर भी यूज़ कर सकते हैं, और नहीं अगर आपके पास रेगुलर टाइम नहीं है यूज़ करने का तो आप दो चार दिन तक जो दाल धोते हैं उसका पानी जो एक साथ इकट्ठा कर लीजिए और उसके बाद यूज़ कर सकते हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों मैं इस चीज़ का यूज़ वीक में दो दिन करती हूँ और मैं क्या करती हूँ कि इसे कभी-कभी स्प्रे भी कर देती हूँ और कभी-कभी मैं थोड़ी सी, आपको क्या करना है, आप चाहें तो इसमें और भी पानी मिला सकते हैं। अगर आपका प्लांट ज़्यादा बड़ा है तो आप इसमें और भी पानी मिला सकते हैं। जैसे कि ये मेरा एक बाउल जो है, अगर ये पानी है तो आप इसमें दो बाउल नॉर्मल पानी भी मिला सकते हैं। मैं इसे डायरेक्ट यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं इसकी मिट्टी में थोड़ा-थोड़ा डाल देती हूँ और उसके बाद मैं इसके मॉस स्टिक पे डालती हूँ, क्योंकि मॉस स्टिक पे जो है हमारे रूट्स का जो है जड़ रहता है। तो हमें क्या है कि मॉस स्टिक पे भी इसके जो fertilizer जो भी हम देते हैं उसे डालना चाहिए। यहाँ पे मैं इस तरीके से इसके मॉस स्टिक पे भी डाल देती हूँ इस तरीके से, ताकि इसके मॉस स्टिक पे जो है वो fertilizer पहुँचे, क्योंकि इसके जो रूट्स हैं वो मॉस स्टिक में भी रहते हैं। तो यहाँ से जो है वो रूट्स डायरेक्ट जो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके रूट्स है, यहाँ से डायरेक्ट जो fertilizer लेता है और हमारे लीव्स तक पहुँचाता है और लीव्स पे हमारे बहुत ही अच्छे से ये fertilizer काम करता है। तो इसी तरीके से आप चाहे तो दाल के पानी का या फिर चावल के पानी का यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे से हमारे इन सब प्लांट्स पे जो है ये असर दिखाता है, अगर आप कंटिन्यूअस यूज़ करते हैं तब। अगर आप एक दो दिन यूज़ करते हैं और उसके बाद आप कहेंगे कि इसका कोई भी मेरे प्लांट पे असर नहीं हो रहा है, तो वैसा नहीं होगा, क्योंकि ये ऑर्गेनिक है तो ये धीरे-धीरे टाइम लेके आपके प्लांट्स को हेल्दी बनाता है। तो इस तरीके से आप इन सब चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। इन सब चीज़ों में भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि हम ऐसे भी फेंक देते हैं, तो हमारे पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो इन सब चीज़ों का आप यूज़ करें और बिल्कुल organic gardening करते रहें। तो दोस्तों यही था बस मेरा आज का वीडियो। होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अभी तक अगर आपने हमें Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ जा कर के फॉलो कर लीजिए, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।